दर्शकों 2025 का वर्ष होने जा रहा है और हम सब इसमें प्रवेश करेंगे और ये जरूर जानना चाहेंगे ये वर्ष हमारे लिए कैसा जाएगा, क्योंकि सब सब हमारे भीतर एक कौतूहल तो बना ही रहता है कि आने वाला वर्ष हमारे लिए कैसा रहेगा। जो ग्रह गोचर की स्थिति बनती है तो उसका प्रभाव हमारे जीवन में निश्चित तौर से देखने को मिलता है, क्योंकि ग्रहों की ऊर्जा से ही हमारे कर्म निर्धारित होते हैं। तो हरे कृष्ण दर्शकों, Vedic Astro Kendra में आपका स्वागत है। मैं ज्योतिष आचार्य पूजा। हमारी वार्षिक राशि फलादेश की श्रृंखला में हमने अब तक आपको सात राशियों के बारे में बता चुके हैं और आज के वीडियो में चर्चा करेंगे हमारी आठवीं राशि vrishchik rashi के बारे में, यानी vrishchik rashi के जातकों के लिए, scorpio राशि के जातकों के लिए 2025 का वर्ष कैसे जाने वाला है, जो ग्रह गोचर की स्थिति बनेगी वो आपके स्वास्थ्य में किस प्रकार का प्रभाव लेकर आएगी, क्या आपको पहले से राहत देखने को मिलेगा, ये हम समझेंगे पूरे चर्चा और विश्लेषण के साथ। इसके अलावा आपके शिक्षा करियर के लिए कैसा रहेगा 2025 का वर्ष, आपकी शिक्षा में किस प्रकार की संभावनाएं बनेंगी, करियर में किस प्रकार की मजबूती देखने को मिलेगी, इसके अलावा कार्य क्षेत्र का माहौल कैसा रहेगा, यानी कुल मिला के आपके कार्य क्षेत्र में किस प्रकार की गतिविधि आपको देखने को मिल सकती है, कुछ ग्रोथ या प्रमोशन के चांसेस बनेंगे वो भी हम समझेंगे। व्यवसाय बिजनेस के लिए कैसा रहेगा 2025 का वर्ष, इसे भी हम समझेंगे पूरे विस्तार के साथ और ग्रह गोचर की स्थिति के अनुसार। इसके अलावा आपके प्रेम संबंध यानी लव रिलेशनशिप के लिए कैसा रहने वाला 2025 का वर्ष, क्या विवाह की बात बनेगी या आप लोगों के बीच में संबंध मजबूत होगा या कुछ प्रॉब्लम देखने को मिलेगी। उसी प्रकार से समझेंगे विवाहित दंपत्ति के लिए जो पहले से विवाहित है उनके लिए कैसा रहने वाला है 2025 का वर्ष। तो 2025 वर्ष आपके लिए के संतान प्राप्ति का योग कराएगा, तो ये भी हम समझेंगे। साथ ही कुछ उपाय भी बताएंगे जो ज्योतिष प्रमाण के बहुत ही आसान उपाय है और मैं हमेशा आपको बताती हूँ और इसे आप कंटिन्यू करते रहें तो आपको इसका प्रभाव भी जरूर देखने को मिलेगा। तो vrishchik rashi के जातक जो है अपनी जन्म राशि और लगन के अनुसार देख सकते हैं, जो ग्रह गोचर की स्थिति बनने जा रही है शुरुआत में वो इस प्रकार है। देखिए, चतुर्थ भाव में आपके शनि गोचर करें, इनके साथ युति रहेगी शुक्र की कुंभ राशि में, और पंचम भाव में राहु आपके गोचर कर रहे हैं, लंबे समय से गोचर कर रहे हैं, इनके ठीक विपरीत भाव में एकादश भाव में केतु गोचर कर रहे हैं कन्या राशि में, बृहस्पति आपके सप्तम भाव में वक्री अवस्था में गोचर कर रही हैं, मंगल आपके नवम भाव भाग्य स्थान पे गोचर कर रहे हैं, नीच अवस्था में कर्क राशि में गोचर कर रहे हैं। और इसके अलावा अगर हम समझे तो सूर्य और बुध आपके द्वितीय भाव में गोचर करेंगे, शुरुआत करेंगे धनु राशि में। तो अब इसमें कुछ परिवर्तन देखेंगे। देखिए, जो मुख्य परिवर्तन होते हैं वो आपके बड़े लंबे दूरी के ग्रह होते हैं, जिसमें शनि, राहु, केतु और बृहस्पति आते हैं। अन्य ग्रह जल्दी राशि परिवर्तन करते हैं तो इसलिए इसका प्रभाव भी जल्दी ही आपको देखने को मिलता है, जल्दी आप इस प्रभाव से मुक्त भी हो जाते हैं। परंतु जो लंबी दूरी के ग्रह होते हैं इनका प्रभाव लंबे समय तक बना रहता है और इसको आप लंबे समय तक झेलते भी हैं। तो इस वजह से अगर हम समझे तो मुख्य तौर से जो परिवर्तन होने जा रहा है वो चार फरवरी को होगा। बृहस्पति जो है वक्री अवस्था से बाहर होके मार्गी हो जाएंगे, यानी डायरेक्ट हो जाएंगे, आपके सप्तम भाव में गोचर कर रही हैं। तो ये थोड़ी राहत वाली बात आपके लिए देखने को मिल पाएगी। और अब जो 2025 में जो बहुत बड़ा राशि परिवर्तन हो जा रहा है, मुख्य चार ग्रहों का होने जा रहा है। यही चार ग्रह हैं जो लंबी दूरी तक एक राशि में रहते हैं, लंबी दूरी का समय तय करते हैं। और अब इनके जो राशि परिवर्तन हो रहा है, होने जा रहा है वो उनतीस मार्च को होगा शनि का। शनि आपके पंचम भाव में राहु के साथ युति बनाते हुए प्रवेश करेंगे, तो ये थोड़ा बहुत बड़ा ये राशि परिवर्तन होने जा रहा है। उसके बाद अठारह मई तक, यानी उनतीस मार्च से लेकर अठारह मई तक शनि इनकी युति राहु के साथ पंचम भाव में रहेगी। ये जो पीरियड रहेगा बहुत ही सावधान रहना आपको रहना है। इसके अलावा चौदह मई को बृहस्पति राशि परिवर्तन करेंगे, आपके अष्टम भाव में प्रवेश कर जाएंगे मिथुन राशि में। अठारह मई को यानी चार दिन बाद जो राहु भी अपना राशि परिवर्तन करेंगे, ये आपके चतुर्थ भाव में प्रवेश कर जाएंगे और केतु आपके दशम भाव में आ जाएंगे। राहु केतु उल्टा चलते हैं, वक्री रहते हैं, तो इसलिए ये पीछे की तरफ चलते हैं। तो ये आप राशि परिवर्तन देखेंगे जो मुख्य तौर से 2025 में होने जा रहा है, जिसका असर ना सिर्फ आपके व्यक्तिगत जीवन में देखने को मिलेगा बल्कि विश्व में भी इसका असर आपको देखने को जरूर मिलेगा। तो कह सकते हैं कि 2025 का वर्ष सिर्फ घटनाओं से ना भरा हो सकता है, कुछ असंभावनाओं से और संभावनाओं से भरा रह सकता है। इसके अलावा कुछ ऐसी बातें भी आपको देखने को मिल सकती है जो बहुत शॉकिंग भी हो सकती है, बहुत चीजें परिवर्तन आपको देखने को मिलेगा, ये आपको 2025 में देखने को मिलेगा। और दूसरी बात, पंचांग के अनुसार, हिंदू पंचांग के अनुसार जो हमारा जो वर्ष होने जा रहा है, चैत्र शुक्ल पक्ष का वर्ष होने जा रहा है, उसके हिसाब से जो राजा रहेंगे वो सूर्य रहेंगे और मंत्री भी सूर्य रहेंगे, यानी राजा की चलेगी। राजा कुछ कठोर निर्णय या डिसीजन ले सकते हैं जिसका प्रभाव आपको देखने को मिलेगा। तो कुछ इस प्रकार की घटनाएं घट सकती हैं जिसके कारण राजा को मजबूरन वश कुछ कठोर डिसीजन लेना पड़ सकता है। अच्छा, अब ये अगर हम समझे तो अगर हम दो भाग में इसको डिवाइड करके चलेंगे, जैसे मैंने पहले भी बताया, क्योंकि मई से पहले का जो समय कुछ और रहेगा, मई के बाद बिल्कुल परिस्थिति बदल सकती है, राशि परिवर्तन होगा और विचार मुख्य ग्रह का होगा तो डेफिनेटली आपको परिवर्तन देखने को मिलेगा। तो जो पहले की स्थिति अगर हम समझें उसके हिसाब से अगर आपको विश्लेषण दें तो आप कुछ आपको कुछ सावधानियां भी बरतनी होगी। तो स्वास्थ्य से अगर हम शुरुआत करते हैं तो आप ये देख सकते हैं कि स्वास्थ्य में अगर हम देखें तो छठे घर के स्वामी मंगल आपके नवम भाव में नीचे अवस्था में गोचर कर रहे हैं और बृहस्पति वक्री अवस्था में सप्तम भाव में गोचर कर रहे हैं, जिनकी दृष्टि आपके लगन में पड़ रही है और राहु की दृष्टि भी आपके लगन में पड़ रही है। गलतफहमी का शिकार बहुत जल्दी हो जाते हैं, बहुत जल्दी प्रतिक्रिया देने लग जाते हैं, अपनी उलझन में रहते हैं, कंफ्यूजन में रहते हैं, फिर उसके बाद फ्रस्ट्रेटेड होकर कहीं ना कहीं गुस्सा निकाल देते हैं। तो ये कुछ प्रकार की प्रतिक्रिया, इस प्रकार के कुछ व्यवहार आप अपने आप अपने साथ होते हुए देख रहे हैं। मंगल आपके नवम भाव में गोचर कर रहे हैं तो कुछ उपाय भी आपको बताया जाए तो उस पर भी मन नहीं लगेगा, दो बार तीन बार उपाय करेंगे फिर उसके बाद छोड़ देंगे। फ्रस्ट्रेशन है और पेशेंस की कमी है तो ये भी देखा जा सकता है। शनि और शुक्र आपके चतुर्भाव में गोचर कर रहे हैं तो हृदय का मरीज थोड़ा सा अपना सावधानी बरते, क्योंकि आपके कहीं खान पान की वजह से, कुछ स्ट्रेस की वजह से भी कुछ आपको विपरीत परिणाम देखने को मिल सकते हैं। हालांकि कुछ खास परिणाम आपको देखने को नहीं मिल पाएगा। ये परिणाम आपको देखने को मिलेगा जब आपके राहु आपके चतुर्थ भाव में आएंगे और केतु आपके दशम भाव में आएंगे, तो chest related problem, lung congestion या कुछ इस प्रकार की समस्या आपको तब देखने को मिलेगी। इसके अलावा अगर हम समझे तो पूरे मई से लेकर अगर आप शुरुआत करें, अगर शुरुआत से लेकर मई तक देखें तो कोई खास आपको पर, प्रभाव आपको आपके जो सेहत में, स्वास्थ्य में देखने को नहीं मिल पाएगा। आप सामान्य अपना जो है सामान्य नॉर्मल आप रहेंगे अपने जो स्वास्थ्य को लेकर। कुछ पहले से समस्या बनी है तो उसमें थोड़ा सा आपको अपनी ऊर्जा को पॉजिटिव रखना है, ध्यान मेडिटेशन करना है, योगा व्यायाम करना है। मेडिटेशन आप जरूर करें, बहुत ज़रूरत है, क्योंकि आपके लग्नेश नीच अवस्था में लंबे समय तक रहेंगे, क्योंकि यहाँ पे जो मंगल है आपके नवम भाव में गोचर कर रहे हैं, जनवरी में फिर अष्टम भाव में आ जाएंगे, जनवरी से लेकर अप्रैल तक यही रहेंगे, वक्री अवस्था में रहेंगे, फिर मार्गी होंगे, फिर ये अप्रैल में आपके नवम भाव में आ जाएंगे, जून में ये आपके दशम भाव में प्रवेश करेंगे। तो थोड़ा सा आपको सावधानी बरतनी होगी। खासकर जनवरी से लेकर अप्रैल का जो महीना आपके लिए थोड़ा सा उतार चढ़ाव से भरा रह सकता है। ऐसे में आपको चोट इत्यादि का भय, रक्त विकार की समस्या, बीपी की समस्या, इस प्रकार की समस्या देखी जा सकती है। अब उनतीस मार्च को शनि आपके पंचम भाव में आ रहे हैं और यहाँ पे राहु के साथ की युति रहेगी, तो थोड़ा कम समय रहेगा, पौने दो महीना मन रहेगा। तो इसमें आपको काफी सावधान रहने की आवश्यकता है। यहाँ पे किसी प्रकार का कोई रिस्क ना लें, कोई निर्णय ना लें, किसी के प्रभाव में ना आए, संगति को अच्छी रखें, किसी से सलाह परामर्श करके ही कोई निर्णय ले या डिसाइड करें, क्योंकि कहीं ना कहीं ये आपके निर्णय को, आपकी सोचने समझने की शक्ति को प्रभावित कर सकता है। और शनि के साथ जो राहु है एक श्रापित योग का निर्माण करता है, तो इसमें आप देख सकते हैं कि कुछ आपको विपरीत परिणाम देखने को मिल सकता है। पाचन से संबंधित समस्या, पेट से संबंधित समस्या, लंग्स रिलेटेड प्रॉब्लम भी देखी जा सकती है। अब 14 मई को बृहस्पति आपके आ जाएंगे अष्टम भाव में, तो थोड़ा सा ये भी आपके लिए नेगेटिव रह सकता है। द्वितीय भाव के स्वामी आपके अष्टम भाव में आ जाए तो अचानक धन लाभ भी आपको देख सकते हैं। परिवार के साथ कुछ मनमुटाव देखा जा सकता है, कुछ बड़ा परिवर्तन से गुजरना पड़ सकता है। इसके अलावा जो शनि है वो आपके आ जाएंगे पंचम भाव में और राहु आपके आ जाएंगे चतुर्थ भाव में। अठारह मई के बाद का जो सिनेरियो अगर वो समझे हम तो, तो हृदय के मरीज थोड़ा सा अपना अच्छे से ध्यान रखें। शनि पंचम भाव में बैठ के थोड़ा सा पाचन में आपके कमजोर कर सकता है, क्योंकि पंचमेश जो है अष्टम भाव में गोचर करेंगे, तो ये थोड़ी स्थिति आपके लिए विकट रह सकती है। तो खान पान को उचित रखें, पेट की समस्या आपको देखने को मिल सकती है। वात की अधिकता होने की वजह से घबराहट की समस्या, एसिडिटी की समस्या, पित्त की समस्या इत्यादि समस्या आपको देखने को मिल सकती है। तो ऐसे में खान पान को उचित रखना है, सात्विक भोजन लेना है। भोजन में किसी प्रकार का विषाक्त युक्त यानी कि कुछ प्रकार का मसाले युक्त भोजन ना लें, क्योंकि विषाक्त युक्त ही होता है। और खासकर आप सात्विक भोजन लें और मांस मदिरा से डिस्टेंस बना के चलें, एडिक्शन से दूर रहेंगे तो आप कह सकते हैं कि चिंता मुक्त जीवन आप जी पाएंगे, अन्यथा कोई ना कोई समस्या आपको देखने को जरूर मिल पाएगी। अच्छा, आप समझेंगे आपके शिक्षा और करियर के लिए कैसा रहेगा। तो पंचम में पंचमेश जो है आपके सप्तम भाव में वक्री अवस्था में गोचर करें, शुरुआत ऐसी देखने को मिलेगी। तो चौदह मई तक यहाँ पे रहेंगे और चार मई को, चार फरवरी को ये मार्गी हो जाएंगे, तो राहत आपको देखने को मिलेगी। अब तक जो अड़चन आपको देखने को मिली थी उसमें राहत आपको देखने को मिल सकती है। कुछ आपको गति आपको अपने एजुकेशन को लेकर, शिक्षा को लेकर देखने को मिल सकती है। कुछ परिणाम आपको आपके पक्ष में देखने को मिलेगा चार फरवरी के बाद। अब यहाँ पे शनि आ रहे हो उनतीस मार्च को, शनि और राहु मिलकर आपके करियर को थोड़ा हद तक आप कह सकते हैं प्रभावित कर सकते हैं। कुछ ना कुछ नुकसान या विरोध या रुकावट या ब्रेक भी दे सकते हैं आपके करियर में, तो इस प्रकार की संभावना देखने को मिल सकती है। जिस क्षेत्र में जा रहे हैं वहां से आपको अपेक्षित परिणाम मिलने की वजह से भी परिवर्तन देख सकते हैं, जहाँ पे दूसरी जगह आपको जाना पड़ जाए तो ये भी देखने को मिल सकता है। और उच्च शिक्षा के लिए थोड़ा सा आपको रुकावट देखने को मिल सकता है। तो उनतीस मार्च से लेकर अठारह मई तक आप ये थोड़ा सा ये विघटन और ये रुकावट या अवरोध आपको ऑब्स्टेकल देखने को मिल सकता है। उसके बाद फिर थोड़ी गति आपको देखने को मिलेगी। तो इसके अलावा अगर हम समझे कि आपके जो कंपटीशन की अगर आप प्रयास कर रहे हैं, जो शिक्षा करियर में अपने कंपटीशन के लिए प्रयास करें तो उसमें भी आपको सफलता में मिलने में थोड़ा सा संदेह देखा जा सकता है। थोड़ी सी अपनी ऊर्जा आपको हाई करनी है, भाग्य के भरोसे ना बैठे, अपने कर्तव्य को, अपने कर, अपने जो संघर्ष को जारी रखें, मेहनत को जारी रखें। कैंपस प्लेसमेंट में आपको शुरुआत में अच्छी सफलता देखने को मिल सकती है, कुछ अच्छे ऑफर मिल सकते हैं, कुछ इंटर्नशिप पे ऑफर मिल सकते हैं। साथ ही आपको यहाँ पे जो है थोड़ा सा आपको अपनी मेहनत अधिक करनी पड़ सकती है। डिजाइनिंग के क्षेत्र में, कला के क्षेत्र में आपको अच्छी अपॉर्चुनिटी देखने को मिल सकती है। इसके अलावा अगर आप इंजीनियरिंग सेक्टर में हैं तो उसमें थोड़ा संघर्ष आपको देखने को मिलेगा। जून के बाद का जो महीना वो आपके लिए काफ़ी बेहतर रहेगा। कुछ अच्छे ऑफर और करियर की शुरुआत आप अच्छी देख पाएंगे जून के महीने के बाद। अच्छा, पहले करियर की शुरुआत अगर आप करने जा रही हैं तो उसमें थोड़ी सावधानी आपको बरतनी है। हालांकि आप अपनी बात पे काफ़ी अडिग रह सकते हैं, कॉन्फिडेंट रह सकते हैं, पर ओवर कॉन्फिडेंट में ना आए तो बेहतर रहेगा, क्योंकि जो भी आप सोच रहे हैं, बोल रहे हैं, वही सही हो ये सही नहीं है। नई जगह पे जा रहे हैं, नई सीख रहे हैं, कुछ नया कुछ सीख रहे हैं, तो आप उसमें आपको एडजस्टमेंट करके चलना होगा। आप अपनी वाणी से किसी को इंप्रेस भी कर सकते हैं, किसी को डिप्रेस भी कर सकते हैं, तो ये आपके व्यवहार पर डिपेंड करता है। तो कुल मिला के अपने व्यवहार को उचित रखें, साथ ही अपने व्यवहार को उचित रखेंगे तो ही बेहतर रहेगा। पर अब मैं मई के बाद की अगर हम बात करें तो आपके पंचमेश जो है अष्टम भाव में आ जाएंगे और पंचम भाव में शनि आ जाएगा, तो ये बहुत बड़ा रुकावट आपके करियर को लेकर देखने को मिल सकता है, बहुत बड़ा ब्रेक आपको देखने को मिल सकता है, या बहुत बिल्कुल ही 360 डिग्री आप कह सकते हैं परिवर्तन आपको देखने को मिल सकते हैं, जहाँ पे आप जिस फील्ड में अचानक कोई और फील्ड में आपको जाना पड़ सकता है, तो ये कुछ परिवर्तन आपको देखने को मिल सकता है। ये रुकावट आपको लगातार देखने को मिल सकती है। यहाँ पे जो बृहस्पति है आपके राहु के प्रभाव में रहेंगे, राहु आपके चतुर्थ भाव में रहेंगे। उच्च शिक्षा प्राप्त करने में काफी डिफिकल्टीज आपको देखने को मिल सकती है। अच्छे परिणाम न मिलने की वजह से भी आपका मन उचाट हो सकता है पढ़ाई में। तो ये एक इंस्टेबिलिटी और एक ठहराव में कमी और एक प्रकार से कंफ्यूजन की स्थिति देखी जा सकती है। तो शनि आपके पंचम भाव में बैठ के आपको मेहनत के लिए तो उकसाएंगे जरूर, मैं आप ईमानदारी से मेहनत तो जरूर करें, पर कहीं ना कहीं राहु और बृहस्पति आपके मार्ग में लगातार अवरोध उत्पन्न कर सकते हैं, तो आपको बृहस्पति का उपाय करना होगा। आप हो सके तो सिंपल ओम नमो भगवते वासुदेवाय का नमः 108 बार जाप आप रोज करें, बहुत जरूरी है, प्रत्येक को करना चाहिए, तो ये आपके बृहस्पति को मजबूती प्रदान करेगा। तो सावधानी आपको बरतनी है। और करियर की शुरुआत में आप अगर जून के बाद की अगर हम बात करें तो वो आपके लिए काफ़ी स्टेबल देखने को मिल सकता है, क्योंकि जून के बाद मंगल आपके दशम भाव में प्रवेश कर जाएंगे, मित्र राशि में रहेंगे, क्योंकि मंगल नीचे अवस्था में रहेंगे, नवम भाव में जनवरी में या अष्टम भाव में आएंगे, फिर ये अप्रैल में नवम भाव में आएंगे, फिर आपके जून में आपके दशम भाव में आएंगे। तो ये थोड़ा इनका जो गति देखने को मिलेगा, तो यह कहीं ना कहीं आपको थोड़ा प्रभावित कर सकते हैं, आपके करियर को, आपके स्वभाव को, आपके प्रदर्शन को प्रभावित कर सकती है। तो जून के बाद का जो समय रहेगा वो आपके लिए थोड़ा बेहतर रहेगा। पर क्योंकि अभी आप अभी क्योंकि मैंने बताया कि जो शनि है आपके पंचम भाव में रहेंगे और बृहस्पति आपके अष्टम भाव में रहेंगे, तो थोड़ा सा आपको अपनी वाणी पर नियंत्रण बना के चलना है। आपके पास अनुभव है तो उसको और बढ़ाएं, उसको और गहन करें, क्योंकि गहन कर, गहन चिंतन का, रिसर्च का मौका आपको जून के बाद ही और मई के बाद कह सकते हैं मिलने मिलेगा, और इसमें आप अपनी ख्याति अर्जित कर सकते हैं। अगर आप मेहनत करें, ईमानदारी से प्रयास करें, तो आप रिसर्च में, आर एन डी के फील्ड में हैं, तो आपको बहुत अच्छी उपलब्धि प्राप्त हो सकती है। अब जो नौकरी पेशा लोग हैं, जो पहले से नौकरी पेशा लोग हैं, उनके लिए कैसा रहेगा, यानी कार्य क्षेत्र का माहौल कैसा रहेगा।
दशम भाव के स्वामी जो आपके द्वितीय भाव में गोचर कर रहे हैं बुध के साथ, शुरुआत तो काफी बढ़िया रहेगी। आपके कॉन्फिडेंट, आत्मविश्वास आपकी कम्युनिकेशन में झलकेगा, जहाँ पे आप अपने अधिकारी को न सिर्फ इम्प्रेस करेंगे बल्कि आप उनसे कुछ ज्ञान भी प्राप्त कर सकते हैं। पर 4 फरवरी के बाद की स्थिति और ज़्यादा बेटर आपके लिए होने वाली है, तो थोड़ा सा आप अपनी ऊर्जा को पॉजिटिव रखें। साथ ही राहु की वजह से थोड़ा सा शुरुआत में कह सकते हैं कि आपकी जो भी सोचने समझने की जो शक्ति है, जो सोचने समझने की क्षमता है, उसमें कुछ ना कुछ फ्लक्चुएशन, उतार चढ़ाव आपको देखने को मिल सकता है। राहु आपकी सोचने समझने की शक्ति को प्रभावित करते हैं। आपकी अपेक्षाएं दूसरों से ज्यादा बढ़ सकती है। आप अपनी तरफ से पहले से ही आकलन कर लेते हैं कि स्थिति मेरे पक्ष में है, पर जबकि आप तब जब तक आप स्थिति के समीप पहुंचे तो आपको पता लगता है कि ये विपरीत बन गई है। तो ये झटका, ये अनसर्टेनिटी आपको देखने को मिल सकती है, सडन चेंजेस आपको देखने को मिल सकता है, तो सावधान रहने की आवश्यकता है। आप 29 मार्च से लेकर 18 मई जो मैं पहले बता रही हूँ, सावधान आपको रहना है। पंचम भाव में आपके शनि और राहु की युति रहेगी और जो कह सकते हैं कि बृहस्पति आपके फिर अष्टम भाव में आ जाएंगे। लेकिन आ, क्योंकि यहाँ पे थोड़ा सा संघर्ष स्थिति होने के बावजूद भी आप निरंतर अपनी गति से चलते रहेंगे। थोड़ा अवरोध आएगा, थोड़ा आप रुकेंगे, फिर उसके बाद फिर अपनी गति को पुनः प्राप्त करेंगे। तो 18 मई के बाद, जून के बाद की अगर हम बात करें तो थोड़ा आपके लिए बहुत ही एक कह सकते हैं कि अच्छी शुरुआत आपको देखने को मिल सकती है। ग्रोथ प्रमोशन के लिए जो अब तक आपको अटकाव देखने को मिल रहा था, जो अब तक आपको अवरोध देखने को मिल रहा था, उसमें भी दूर होता नजर आएंगे। केतु आपके दशम भाव में आ जाएंगे तो कहीं ना कहीं ये आपके लिए इंस्टेबिलिटी का खतरा दे सकते हैं, असुरक्षा दे सकते हैं, जहाँ पे आप कई लोग अपना करियर भी चेंज कर सकते हैं इस दौरान। यानी 18 मई से लेकर वर्ष के अंत तक की हम बात करें तो कहीं ना कहीं ये करियर को प्रभावित करेंगे। आप अपना करियर में एक आ, कह सकते हैं कि उच्चाटन महसूस कर सकते हैं, डिटैचमेंट महसूस कर सकते हैं, मन नहीं लग सकता, बिना मतलब कि आप कोई कमी निकाल सकते हैं या आपके काम में कोई कमी निकाल सकते हैं, ये आपको बर्दाश्त नहीं होगा। जो पहले चीज़ें आप बर्दाश्त कर रहे थे वही चीज़ें आपके लिए बर्दाश्त के बाहर हो सकती हैं। तो कहीं ना कहीं इस वजह से भी आपको कार्य क्षेत्र का माहौल काटने को दौड़ सकता है, बोरिंग महसूस हो सकते हैं, काम में कुछ दिलचस्पी नहीं आएगी, कुछ नयापन आपको तलाश में रहेंगे। तो ये खोज की जो आपके भीतर एक उत्सुकता जो रहेगी, एक क्यूरियोसिटी रहेगी, ये आपको कहीं ना कहीं भटका सकती है। केतु आपके दशम भाव में बैठ के करियर को काफी हद तक प्रभावित कर, तक, कर सकते हैं, डैमेज भी कर सकते हैं निश्चित तौर से। यहाँ पे रहकर केतु आपके करियर में बाधा उत्पन्न तो करेंगे, साथ ही इंस्टेबिलिटी देख सकते हैं। तो आप बहुत ही जल्दी निर्णय ले सकते हैं अपनी जॉब को छोड़ने का, और ये आपके लिए सिवाय पछतावे के भरा और कुछ नहीं रहने वाला। बर्दाश्त करना सीखे, थोड़ा पेशेंस रखें और हो सके तो जब तक बेटर अपॉर्चुनिटी ना मिले तब तक आप कोई निर्णय ना ले तो बेहतर हो सकता है। और हो सकता है कि आपको ऐसा लगे कि जो कार्य क्षेत्र का माहौल आपके विपरीत हो गया है, अब आपके लिए काम करना मुश्किल हो गया, तो आपको केतु का उपाय जरूर करना चाहिए। कुत्ते को भोजन खिलाए, गली कुत्ते को भोजन खिलाए, हो सके तो हफ्ते में 1 2 3 बार तो जरूर खिलाएं, बुधवार और शनिवार को। इसके अलावा आप गणेश जी को दुर्वा घास अर्पित कर सकते हैं, कम से कम 11 या 21। ओम श्री गणेशाय नमः का भी आपको जाप करना है।
इसके अलावा दर्शकों अगर हम समझें तो आप अपने स्थान से बाहर कुछ प्रयास करें तो आपको मध्य जनवरी से लेकर अगर हम मध्य फरवरी का समय रहेगा उसमें कुछ स्थान से बाहर आपको ऑफर मिल सकता है या स्थान के बाहर आपको जो है जर्नी करनी पड़ सकती है, कुछ यात्राएं आपको देखने को मिल सकती है जो आपके करियर में मील का पत्थर साबित हो सकती है, एक अच्छे ग्रोथ आपको देखने को मिलेगी। इसके अलावा अगर हम जून के बाद की बात करें तो मंगल का प्रवेश होना आपके दशम भाव में एक एनर्जी को तो लेकर आ रहा है, आपके स्वभाव में भी थोड़ा तीव्रतापन भी लेकर आएगा। दशमेश है, दशम भाव में रहकर जो आपके लग, एक जो लग्नेश है वो आपके दशम भाव में रहेंगे तो करियर के लिए आप आपकी प्राथमिकता बनी रहेगी और जो दशमेश है उनकी भी गति आपको देखने को मिलेगी। तो आप आपके जो रिलेशनशिप रहेंगे आपके अधिकारी के साथ अगर आप बात करें तो थोड़ा फरवरी और मार्च के बीच में थोड़ा आपको सावधानी बरतनी है, उसके बाद धीरे धीरे आप, आप में एक गति, एक कॉन्फिडेंट आपको देखने को मिलेगा। तो कुल मिला के जून के बाद का जो समय रहेगा वो आपके जो करियर के लिए तो बेहतर रहेगा, पर थोड़ा सा चैलेंजेस आपको देखने को मिल सकता है, मेहनत बहुत करनी पड़ सकती है। आ, कह सकते हैं कि संघर्ष की स्थिति देखने को मिलेगी, पर क्योंकि लग्नेश की स्थिति मजबूत रहेगी आपके दशम भाव में, केतु के कारण थोड़ा सा आपके जो प्रभाव में थोड़ा सडननेस आपको अचानक कुछ ऐसा देखने को मिल सकता है जो आपको नुकसान भी दे सकता है। तो ये थोड़ा सा आपको सावधान रहना जब केतु आपके 18 मई को दशम भाव में प्रवेश करेंगे, यहाँ पर राहु की दृष्टि पड़ेगी। वर्क फ्रॉम होम कर रहे हैं तो उसमें भी कुछ अच्छे प्रोडक्ट प्रोजेक्ट्स आपको मिल सकते हैं, कुछ अच्छी ग्रोथ आपको देखने को मिलेगी 18 मई के बाद। तो कुछ स्टेबिलिटी के लिए आपको प्रयास अधिक करने पड़ सकते हैं, तो आप सावधान रहना है। व्यवसाय बिजनेस के लिए कैसा रहेगा 2025 का वर्ष? तो बृहस्पति जो वक्री अवस्था में सप्तम भाव में गोचर कर रहे हो, सप्तमी शुक्र आपके चतुर्थ भाव में शनि के साथ गोचर कर रही हैं। तो शुरुआत में घरेलू उद्योग में और उत्पाद में तो आपको एक सामान्यता देखने को मिलेगी, थोड़ा सा आपको प्रयास अधिक करना पड़ सकता है। प्रॉपर्टी के बिजनेस में कुछ गलतफहमी का शिकार हो सकते हैं, तो अपनी क्लैरिटी बना के चलें। उसमें ग्रोथ आपको 4 फरवरी के बाद आपको देखने को मिलेगी, जहाँ पे घरेलू उद्योग, प्रॉपर्टी के बिजनेस में, या आप कह सकते हैं कि व्हीकल के बिजनेस में, या आपका लग्जरी आइटम्स में आप हैं डील करते हैं, या कुछ आप फैशन इंडस्ट्री में, तो उसमें कुछ अच्छी ग्रोथ आपको देखने को मिलेगी। इसके अलावा शेयर मार्केट में भी अच्छा ग्रोथ आपको देखने को मिलेगी। 4 फरवरी के बाद जो भी फ्लक्चुएशन आपको देखने को मिले तो उससे आपको काफ़ी शांति आपको देखने को मिलेगी, एक स्टेबिलिटी देखने को मिलेगी। अब ये जो स्टेबिलिटी रहेगी आपकी 14 मई तक रहेगी, उसके बाद आप बृहस्पति जो है आपके जो आ जाएंगे अष्टम भाव में। अब यहाँ पे जो आपकी सप्तमेश है वो भी जो है इनकी गति आपको देखने को मिलेगी, शनि के साथ इनकी युति चतुर्थ भाव में है, तो कहीं ना कहीं शुरुआत आपके लिए पक्ष में रहने वाली है। फाइनेंशियल सेक्टर के लिए जो अब तक आपको फ्लक्चुएशन देखने को मिल रहा है, उसकी वजह से दिक्कतों का सामना करना पड़ा है, कहीं ना कहीं एडजस्टमेंट करनी पड़ रही है, ये आपकी समस्या दूर होगी 18 मई के बाद। आपके छठे एकादश भाव के जो मैं केतु गोचर करें ये छोड़कर आपके दशम भाव में आ जाएंगे, तो आप समझेंगे कि फाइनेंशियल सेक्टर में एक मजबूती, एक स्टेबिलिटी तो देखने को मिलेगी, साथ ही बजट की समस्या भी दूर होती नजर आएगी। पर बृहस्पति आपके अष्टम भाव में आएंगे तो अचानक लाभ भी कराएंगे, अचानक धन का लाभ भी कराएंगे, तो गिरावट भी देखने को मिलेगी। तो सोच समझ के आपको डिसीजन लेना है। विदेश से अच्छे लाभ के संकेत आपको शुरुआत में ही देखने को मिल जाएंगे, उसमें भी आपको गति आपको धीरे धीरे देखने को मिलेगी। इसके अलावा चार फरवरी के बाद कुछ अच्छी प्रोजेक्ट या कुछ डील आप अपने विदेश से प्राप्त कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप शेयर मार्केट में कुछ इन्वेस्टमेंट करना चाह रहे हैं तो चार फरवरी के बाद ही कुछ डिसाइड करें। इन्वेस्टमेंट के लिए भी आप चार फरवरी के बाद से लेकर उनतीस मार्च तक कुछ डिसाइड कर सकते हैं। उनतीस मार्च से लेकर अठारह मई तक आपको रेस्ट करना है, कुछ भी आपको इन्वेस्टमेंट नहीं करना है, सिर्फ आकलन करना है, ग्राउंड रियलिटी को समझना है। उसके बाद आप जो भी आकलन करेंगे उसके आधार पर आप उनतीस मार्च अठारह मई के बाद ही कुछ आप डिसाइड करें इन्वेस्टमेंट का। इसके अलावा किसी अन्य स्थान से बाहर कुछ अन्य क्षेत्र में प्रयास करें तो उसमें भी आपको निश्चित तौर से सफलता देखने को मिलेगी, कुछ अच्छे ऑफर आपको देखने को मिल सकता है। तो ये शुरुआत में आपको देखने को मिलेगा। मई के बाद का जो समय अगर हम समझे तो राहु और केतु आपके चतुर्थ भाव में और दशम भाव में रहेंगे और यहाँ पे मंगल के साथ भी इनकी युति रहेगी। जो बृहस्पति आपके अष्टम भाव में रहेंगे, ये थोड़ा सा आपको आ, कह सकते हैं कि आ, समझदारी से काम लेना है, थोड़ी नॉलेज के अभाव में, ज्ञान के अभाव में भी कुछ आपको नुकसान उठाना पड़ सकता है। तो एक निर्णय लेने की क्षमता पर डिपेंड करता है कि आप किस प्रकार की जो सफलता अर्जित कर पाएं। हालांकि अचानक लाभ के संकेत, प्रॉपर्टी से लाभ के संकेत आपको जरूर देखने को मिलेगा। आप समझेंगे आपके प्रेम संबंध यानी लव रिलेशनशिप के लिए कैसा रहेगा दो हज़ार पच्चीस का वर्ष। पंचम भाव में राहु गोचर कर रहे हैं, केतु आपके एकादश भाव में गोचर, कहीं ना कहीं आपके रिलेशनशिप को खराब कर रही हैं, विश्वास खत्म कर रही हैं, कॉन्फिडेंट खत्म कर रही हैं और कहीं ना कहीं ये आपके रिलेशनशिप को आपकी जो विपरीत पर प्रभाव आपको दे रहे हैं। तो अब ये समझेंगे कि अब मई के बाद इसमें थोड़ा आपको जो रुकावट बनी उसमें कमी देखने को मिलेगी। पर वही बात है कि उनतीस मार्च को शनि आपके आ जाएंगे और जो पंचमेश आपके अष्टम भाव में आ जाएंगे, तो ये आपके लिए थोड़ा सा पहले से तो विपरीत रहेगा, लेकिन बाद में थोड़ा चैलेंजिंग रह सकता है। तो थोड़ा सा आप ये समझ सकते हैं कि आप कहते हैं ना कि एक तरफ कुआं एक तरफ खाई है, तो फिर एक चैलेंजेस आपको देखने को पूरे साल आपको देखने को मिलेगा। अब जून के बाद की अगर हम बात करें तो जून में अब मंगल आपके आ जाएंगे दशम भाव में, तो उनकी दृष्टि आपके पंचम भाव में पड़ेगी, एक ऊर्जा भी आपको देखने को मिलेगी। उनतीस मार्च से लेकर अठारह मई का समय आपके रिलेशनशिप के लिए बहुत ही बड़ा चैलेंजिंग रह सकता है। आपका रिलेशनशिप इसमें टूट भी सकता है, ब्रेक भी हो सकता है और ये भी संभावना बनी हुई है कि आपको आप लोगों के बीच में कोई कम्युनिकेशन ना हो, बहुत ज़्यादा डिस्टेंस देखा जाए, बहुत ज़्यादा गैप देखा जाए, तो जिसकी वजह से भी थोड़ा सा आप अपने रिलेशनशिप को लेकर पूरी तरीके से आश्वस्त नजर नहीं आएंगे। अठारह मई के बाद जैसे ही शनि यहाँ पे आएंगे और यहाँ से जो राहु निकल के आपके चतुर्थ भाव में चले जाएंगे, तब थोड़ा सा आप अपने रिलेशनशिप को लेकर कुछ गंभीर विचार कर सकते हैं। देखिए शनि भी एक प्रकार से आपके रिलेशनशिप में एक नीरसतापन लेकर आएंगे और अगर आप दोबारा जुड़ने का भी प्रयास करेंगे तो भी एक स्पार्कल की कमी देखी जा सकती है, एक ऊर्जा की कमी देखी जा सकती है। हालांकि जून में कुछ आपको एक ऊर्जा जरूर नजर आएगी, पर यह थोड़ा टाइमली आपको ऐसा डेवलप करना पड़ सकता है। विवाह की चर्चा चार फरवरी के बाद ही सफल होती नजर आ रही है, उसके पहले थोड़ा सा आपको प्रयास अधिक करना पड़ सकता है। विवाह की चर्चा वैसे भी चल रही है तो आप समझ लीजिए कि चार फरवरी से लेकर चौदह मई तक का जो समय है वो आपके लिए काफी बढ़िया रहेगा। विवाह की चर्चा इसमें आप कर सकते हैं और आपको सफलता देखने को मिलेगी ही। थोड़ा सा परिवार की तरफ से आनाकानी जरूर देखने को मिल सकती है, थोड़ा उनके सपोर्ट में कमी देखी जा सकती है, पर कह सकते हैं कि देर से सवेर से सही उनका सपोर्ट आपको देखने को मिलेगा। विवाहित दंपत्ति के लिए कैसा रहेगा दो हज़ार पच्चीस का वर्ष, ये हम समझेंगे। बृहस्पति वक्री अवस्था में सप्तम भाव में और सप्तमेश आपके चतुर्थ भाव में है। आपको आपके जीवन साथी से सपोर्ट मिल रहा है, उनके आपको पूरी तरीके से सहयोग मिल रहा है और एक आम मुद्दे में भी उनकी आप उनकी और आपकी सहमति बनी हुई है, एक अलाइनमेंट देखी जा रही है। पर थोड़ा सा उनके जीवन को लेकर, उनके व्यक्तिगत जीवन को लेकर भी कुछ कह सकते हैं कि कुछ संघर्ष की स्थिति देखी जा सकती है। चार फरवरी के बाद आप लोग के बीच में जो भी पुरानी गतिविधि है, जो जिसकी वजह से तो संघर्ष या विरोध बना हुआ है अब तक, उसमें आपको काफी राहत देखने को मिलेगी। शनि यहाँ पे चतुर्भाव में बैठ के कहीं ना कहीं आपके पारिवारिक सुख में कमी जरूर करता है, जिसकी वजह से भी एक एक एनर्जी की कमी देखी जा सकती है, पॉजिटिविटी की कमी देखी जा सकती है, जो कि दूर होती नजर आ रही है। पर फिर राहु यहाँ पे आ जाएंगे तो वही बात है ना कि आप एक जगह से निकलेंगे तो दूसरी चीज़ में प्रवेश कर जाएंगे, पर फिर भी स्थिति पहले से बेहतर आपको देखने को मिलेगी इस प्रकार पे है, इससे आप निश्चिंत रहें। अब यहाँ पे जो बृहस्पति आपके अष्टम भाव में आ जाएंगे तो आप कहीं ना कहीं संतान प्राप्ति के लिए थोड़ा सा बाधा उत्पन्न आपको देखने को मिल सकती है चौदह मई के बाद। उससे पहले अगर आप प्रयास करें तो उसमें आपको जो भी बाधा आपको देखने को मिल रही है तो राहु केतु का आप उपाय करें। और मई के बाद का अगर हम बात करें तो ठीक रहेगी परिस्थिति, आपको पहले से काफ़ी ठीक रहेगी। शनि यहाँ पे रहेंगे, थोड़ा सा विलंब देंगे पर आपको परिणाम जरूर देंगे। अगर आप कांस्टेंट प्रयास करें, लगातार प्रयास कर रहे हैं तो आपको परिणाम जरूर देंगे। जो राहु केतु की वजह से जो बाधा आपको देखने को मिल रही है उसमें आपको शांति देखने को मिलेगी। तो और संतान प्राप्ति का जो सुयोग बनेगा अठारह मई के बाद बहुत ज़्यादा बेहतर बनेगा। पर बृहस्पति को आपको कम, जो कमजोर होकर बैठे होंगे अष्टम भाव में, उसको आपको मजबूती देनी होगी। थोड़ा सा दवा दुआ लेकर चलेंगे, चलना पड़ सकता है, तो इससे आपको जो है आपके जो मार्ग हैं वो खुलते नजर आएंगे, तो इसमें भी आपको ध्यान देना होगा। इसके अलावा अगर हम समझे संतान से, तो संतान से आपको मिला जुला रिस्पॉन्स देखने को मिल सकता है। संतान कुछ आपके बहुत बड़बोलापन में भी रह सकते हैं, हालांकि कुछ गंभीरता उनको मई के बाद ही देखने को मिल पाएगी। कुछ संघर्ष की स्थिति इस प्रकार से उत्पन्न होगी जिसकी वजह से कुछ उनके भीतर गंभीरता देखी जा सकती है। उपाय मैंने आपको वैसे भी बताया, लेकिन मैं फिर आपको बताऊंगी कि आपको अप, जो है अपने सप्तमेश का जो है उपाय कर सकते हैं, लक्ष्मी जी का पूजन कर सकते हैं, मंगल का उपाय आप जरूर करें जो आपके लग्नेश है। आपको प्रत्येक मंगलवार को मीठी रोटी खिलानी है गाय को, हनुमान जी का दर्शन कराने उनको हो सके तो आप महीने में एक बार चोला चढ़ा सकते हैं और हो सके तो लाल वस्तु का दान कर सकते कर सकते हैं, जिसमें लाल मसूर की दाल होती है, टमाटर, सेब, जो आपकी सामर्थ्य अनुसार है आप उसे दान कर सकते हैं। इस प्रकार अगर आप चाहे तो बंदरों को चना और गुड़ भी खिला सकते हैं, ये भी मंगलवार का एक अच्छा उपाय है मंगल का। और इसमें आप मंगलवार का व्रत भी करें तो भी आपके लिए अच्छा है, अगर आप कर सकते हैं तो, तो आप ये उपाय ज़रूर करें। इसके अलावा राहु केतु क्योंकि आपके दशम और आपके जब तो चतुर्थ भाव में आएंगे तो केतु का मैंने उपाय बताया है, गली कुत्ते को भोजन खिला सकते हैं, राहु के लिए आप चिड़ियों को दाना खिला सकते हैं। ये छोटे छोटे उपाय आप करते रहिए, इस, इसका आपको परिणाम तब देखने को मिलेगा जब आपको सब सबसे ज़्यादा ज़रूरत होगी, क्योंकि ब्रह्मांड में दिए गए कोई भी वस्तु, कोई भी सोच कभी भी खाली नहीं जाती, वो पलट कर आपके पास ज़रूर आती है। तो सोच अपनी पॉजिटिव रखें, श्रद्धा विश्वास रखें और ये उपाय को आप लगातार करते रहें तो निश्चित तौर से आपको परिणाम जरूर देखने को मिलेगा। तो दर्शकों, आपके जो भी प्रश्न, सजेशन या क्वेरी है आप हमारे कमेंट बॉक्स में जरूर डालें। इसके अलावा आप हमारे चैनल को लाइक और शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। हरे कृष्ण।